है दोस्तो आज हम बात करेंगे एक कार्बूरेटर का आइडिल पैसेज जो आइडिल सिस्टेम है आइडिल सिस्टेम और चौक बाल्प के बारेगे में तो आज हम बात करेंगे आइड दू आइडल पैसेज और चौक चौक भालपुए के बारे में तो ये दो पॉइंट के बारे में हम आज बात करेंगे तो दोस्तो जब थोटल भालप क्लोज रहता है तब ये जो वैक्यूम है जो सिलेंडर का जो वैक्यूम है जो सक्षन क्रेट होता है वो थोटल भालप का नीचे तक ही रहता है वो वो वैक्यूम यह इधर तक ज़्यादा नहीं जा पाता है थोरा-तोरा वैक्यूम क्रीट होता है लेकिन इतना ज्यादा नहीं तो वह इतना कम वैक्यूम यहाँ पर इतना कम रहता है कि वो vacuum वो suction यह field को Ֆीच नहीं पाता है तो इसके लिए ही ओ आइडील पैसेज जो है वो पैसेज introduced किया हुआ है दोस्तो यह इस आइडील पैसेज तो दोस्तो यह आइडील पैसेज तब काम में आता है यह तब एक action में आता है जब एक vehicle का speed 40 से नीचे हो जब idle speed जो है यानिके 40 तक 35 या 40 तक जो idle speed है तो उस speed में यह जो passage है यह जो idle passages है तब यह system कम करता है तो होता क्या है idle speed में यह जो throttle valve यह लगबख closely रहता है यह पिर slightly open रहता है तो दोस्तों जब यह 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 मिक्स्चर है यह कुछ ज्यादा ही मात्रा में एक रिच मिक्स्चर है जो जो हद से भी ज्यादा रिच मिक्स्चर है लेकिन जब यहां पर एक चो तोड़ा सा रेस्टिक्शन है यह पर थोड़ा एक होल है मानिए इसको इकोनोमाइजर कहते है इकोनोमाइजर तो तो दोस्तों यह इकक हमाइज़ से यह रिच मिक्सर फिर से यह पैसेज में आते हैं और इदर से तो और आह रहता थोरह सा लीन हो जाता है कि इदर यह उस् This में यह तो em मिक्चर होता है वह रिस मिक्चर होता है और यह इस पैसे से जो इस प्रटो में जो आता है यह एक तोड़ा सा मिक्चर मिक्चर्ण होता है लेकिन यह मिक्चर है फिर भी यह रीच है फिर यह आइडिलिंग मिकचर के हिसाब से वह रीच है जब यह इधर आते हैं मतलब जब इह इस फैसे से जब यह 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 होंड में आते है तब इससाव फिर से मिक्स होता है वह जाता है तब ही चाहिक? वह जो मिक्श होता रहता है ि तो पहले बात तो जब स्विलब दो फोली तब इधर से मिक्चर आते है और इन जो यह वह सब्सक्राइब कलोज रहता है पीस सब्सक्राइब नुचर करके यह यह मिक्स्टर और यह फिर से मिक्स होके वो एक ऐख दम मीच्छर है वो combustion में चम्बर में चले जाता है लेकिन थोड़ा से अगर फ्रोटल बार खोल जाए जब एक्सलेटर प्रेडल को थोड़ा से दबाए यह थोड़ा खोल जाता है तब यह जो restriction है यह भी खोल जाता है तब दो ही पैसे से वह जो आइडल मिक्चर है वह आता है और आप देख स जो कंडिशन में तब आप यह मिक्चर है इसको अड़कर सकते हैं जब एंजिन रुखा हुआ है लेकिन आपका इंजिन द्रुए कंडिशन में वह कितना । है मिक्चर वह इसको आप इस क्रू से अब एड़कर सकते हैं दोस्तों यह जो चॉक भल्प है यह चॉक भल्प का काम है कि वो कमश्चन चंबर में रिच मिक्स्चर बेजे रिच मिक्स्चर सप्लाई दे तो दोस्तों जब स्टार्टिंग के कंडिशन में हम चॉक करते हैं क्योंकि जब स्टार्ट नहीं होता है तब चॉक करते हैं क्योंकि दोस्तों जब हम वो चॉक स्विच देते हैं तो तब यह जो चॉक है यह चॉक एक वाल्प है जो जो रिच मिक्स्चर बेज़ते हैं यह कैसा बेज़ते हैं चलिए दोस्तों हम बताते हैं तो दोस्ते यह जो यह इसका जो construction है एकदेमी सेम है चौक वाल्प का थ्रोटल वाल्प लेकिन जो huge difference है यह है कि थ्रोटल वाल्प यह जो jet है discharge jet यह इसके बाद है और चौक वाल्प इससे आगे है याने कि यह थ्रोटल वाल्प जो यह एर और फ्यूल दोनों को ही restrict करता है जब यह बंद रहता है लेकिन यह जो चौक वाल्प है यह सिर्फ एर को ही restrict करता है लेकिन यह फ्यूल को restrict नहीं करता है suppose suppose हम थ्रोटल वाल्प को खुला रखते हैं थ्रोटल वाल्प को खुला रखते हैं और जब थ्रोटल वाल्प बंद रहता है दोस्तों कि अधोज जब थोड़बाब बंद रहता है तब ऊजो फेक्यम है वह जो सिलेंदर में पीप की प्रेंट होता है और सज्ञें स्ट्रोक में वह यह तक चल या तक बहुत फुली एक डें तब यह देर भी व्यट्म आता है लेकिन थोरे मात्रा में आता है तो जब यह बंत रहता है तो यह वैक्यूम यह तक आता है लेकिन जब यह खोल जाता है यह थ्रोडल बाव हम एक्सेलरेटर पेडल को प्रेस करके जब हम इसको खोल देता है तब यह ही वैक्यूम इधर चले जाता है तो तब यह वैक् को रिस्ट्रिक्ट कर दे चौक फल्फ से तब यहां तो वैक्यूम क्रेट होता ही है क्योंकि थ्रोटल फाल्फ खुला हुआ है तो वही वैक्यूम हवा तो नहीं आ रहा है इसके वज़े से वही वैक्यूम ज्यादा से ज्यादा मात्रा में फ्यूल को खीशता है तब हवा तो तो बहुत है तो थोड़े मात्रा में साइट से आते हैं यह तो है लेकिन वह थोड़े मात्रा में हवा और ज्यादा मात्रा में फ्यूल चले आते हैं और तभी यह रीच मिक्स्चर क्रिएट होता है तो चाख भलप का काम ये है Japanese starting कोडिशन में हमको ये ढटराइग ठंडर रहता है तो हमको रीच मिक्चर चाहिए होता है इसको स्टार्ट करने के लिए और जरू मतलब तो मैं पहले भी बता चुकrito वह रीच मिक्चर में व्यूल ज्यादा तो जब चॉक्बाल बंत रहता है तो हिँग को रिस्टिक्शन बंस कर जाता है लेकिन रहा रहता है इसलिए यह वैक्यूम तो रहता ही है यह यातक बैक्ट रहता ही है यह सक्षन जो होता है za सफ़ोह शोप कर रहा है यह हावा के पैसे दो यह फ्यूल की ज्यादा कीच लेगा तो इसलिए चौक फल्प के मदद से हम इस तरह से हम रीच मिक्शर एक कंबस्चिन चमर में वेज़ सकते हैं लेकिन अगर इंजिन एक बार स्टार्ट हो गया उसके बाद हम चौक फल्प को बंद कर देते हैं और जब चौक फल्प हम बंद कर देते हैं तब चौक फिर से यह रेस्टिंशन को खोल देता है इस पोजिशन में रहता है जब चौक फल्प को हम बंद कर देते हैं तब यह तो दोस्तों एक बात है कि यह जो चॉक बाल्प है यह भी रीच मिक्चर भेशते हैं स्टार्टिंग के टाइम में और यह जो आइडल पैसेज है यह जो मैं समझाया हुआ हूँ यह भी थोरा से मात्रा में रीच मिक्टर बेस्ट है आइडल स्पीट में लेकिन क्या डिफेरेंस है यह आइडल स्पीड आइडल पैसेज ओ चॉक बाद में यह जो चॉक बाद है यह सिर्फ सिर्फ और सिर्फ स्टार्टिंग कंडिशन में यह सिर्फ और सिर्फ स्टार्टिंग कंडिशन में जब एक सुबस जब इंजिन को आप स्टार्ट करते हैं कोल्ड कंडिशन में तभी तब अगर इस्टार्ट ना हो तो तभी हम चौक फाल्ब को ऑपरेट करते हैं लेकिन यह जो आइडल फैसेच इसको कोई ऑपरेट करने के जरुएंट नहीं यह खुद्बक्रती काम करता है वह कब काम करता है जब यह आइडिल स्पीड हो पर अधर्ड यह जो है तब काम करता है यह यहosa है यह लेकिन वेहिकल फ़का हुआ तब भी यह आइडल केसेच काम करता है दोस दोस्तों यहात कि हम खत्म करता है इस वीडियो को नेक्ट दिन मैं बताऊंगा उन कि यह हो गया आइड कि high speed में क्या होता है है high speed में कैसे काम करता है वो system high speed system एक कार्वेटर में तो दोस्तों याद है कि हम रखते हैं आप सब लोग सुस्त्री है धनियवाद